Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पिछले कुछ दिनों से हम करंट अफेयर की सीरीज चला रहे हैं, जिसमें हम 2018 से लेकर के 2019 तक के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को डिटेल में डिस्कस करते हैं। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और आप इस वीडियो की PDF टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। जी सेट थर्टी वन को निम्नलिखित में से किस स्थान से लॉन्च किया गया? तो जी सेट थर्टी वन यह इसी वर्ष फरवरी में लॉन्च किया गया था और कहाँ से लॉन्च किया गया था? तो जी सेट थर्टी वन लॉन्च किया गया था फ्रेंच गुयाना से। और क्वेश्चन किसी भी तरह से पूछा जा सकता है, आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि जी सेट थर्टी वन किस तरह का सैटेलाइट है, यानी कि किस तरह का उपग्रह है। तो जी सेट थर्टी वन एक संचार उपग्रह है, संचार उपग्रह यानी कि कम्युनिकेशन सैटेलाइट है। और जी सेट थर्टी वन इसरो का चालीसवां कम्युनिकेशन सैटेलाइट है। और बात यहाँ पर इसरो की आई है, यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना हुई थी 1969 में। इसका मुख्यालय स्थित है बैंगलोर कर्नाटक में। और बैंगलोर इसे भारत की सिलिकॉन वैली भी कहा जाता है और यहीं पर इसरो का मुख्यालय स्थित है। इसरो का हेड कौन है? तो इसरो के प्रेजेंट टाइम के हेड हैं के शिवान। और के शिवान को कुछ समय पहले ही तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा कलाम अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है, इसलिए इनसे रिलेटेड अवार्ड भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने विश्व का पहला एआई पॉलिटिशियन लॉन्च किया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि यह विश्व का पहला एआई पॉलिटिशियन है और यह लॉन्च किया है न्यूजीलैंड ने। तो न्यूजीलैंड के बारे में जान लेते हैं। न्यूजीलैंड की कैपिटल क्या है? वेलिंगटन। करेंसी क्या है? डॉलर। और इस पहले एआई पॉलिटिशियन का नाम भी पूछा जा सकता है, तो विश्व के पहले एआई पॉलिटिशियन का नाम है सैम, एस ए एम, सैम, जो कि न्यूजीलैंड के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूटीएस ऑन मोबाइल सेवा किसके द्वारा शुरू की गई है? तो यह मोबाइल सेवा शुरू की गई है RAILWAY के द्वारा। और RAILWAY के द्वारा कुछ और सेवा भी शुरू की गई है जो कि एग्जाम में पूछा जा सकता है। एक तो है यूटीएस ऑन मोबाइल, दूसरा है मीन्यू ऑन रेल, एक है रेल मदद और एक है सारथी। ये सारे कार्यक्रम हैं जो कि RAILWAY के द्वारा लॉन्च किए गए हैं। और बात यहाँ पर RAILWAY की आई है तो आपको मालूम होना चाहिए कि हमारे RAILWAY मिनिस्टर कौन है। हमारे प्रेजेंट टाइम के RAILWAY मिनिस्टर है पीयूष गोयल जी। और पीयूष गोयल जी को इसी वर्ष कनौट पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था, तो ये भी आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ग्लिट्समैन अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? तो ग्लिट्समैन अवार्ड से नवाजी गई है मलाला यूसुफजई। और मलाला यूसुफजई का नाम आप लोगों को इसलिए याद रखना है क्योंकि रिसेंटली इनकी एक बुक लॉन्च हुई है। इनकी बुक का नाम है वी आर डिस्प्लेस्ड। और मलाला यूसुफजई सबसे कम उम्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाली भी महिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस यह कब मनाया जाता है, यानी कि इंटरनेशनल म्यूजियम डे? तो यह मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 18 मई को। सबसे इंपॉर्टेंट होती है इसकी थीम। तो 18 मई को वर्ल्ड म्यूजियम डे यानी कि इंटरनेशनल म्यूजियम डे मनाया जाता है और इसकी इस बार की थीम थी museum a cultural hub the future of tradition. मैं फिर से रिपीट कर देती हूँ, museum a cultural hub the future of tradition इस बार के इंटरनेशनल म्यूजियम डे की थीम थी। और 1 मई को क्या मनाया जाता है? 1 मई को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस यानी कि इंटरनेशनल लेबर डे। 22 अप्रैल को मनाया जाता है पृथ्वी दिवस यानी कि अर्थ डे। और 10 दिसंबर को क्या मनाया जाता है? मानवाधिकार दिवस यानी कि ह्यूमन राइट्स डे। तो ये चारों इंपॉर्टेंट डेज आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली जैव ईंधन उड़ान यानी कि बायोफ्यूल फ्लाइट इसने देहरादून से कहाँ तक के लिए उड़ान भरी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि यह भारत की पहली जैव ईंधन उड़ान है और इसने उड़ान भरी देहरादून से लेकर के दिल्ली तक, तो ये आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पृथ्वी का सबसे बड़ा ज्वालामुखी क्षेत्र कहाँ पाया गया है? और पृथ्वी का सबसे बड़ा ज्वालामुखी क्षेत्र पाया गया है पश्चिमी अंटार्कटिका में और इसे ब्रिटेन के रिसर्चर्स द्वारा पाया गया है, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य शक्ति किसान योजना किस राज्य सरकार की पहल है? तो सूर्य शक्ति किसान योजना यह है गुजरात राज्य की पहल। मैं आप लोगों को बता दूं, यदि कोई भी स्कीम केंद्र सरकार लॉन्च करती है तो उस स्कीम के बारे में आप लोगों को ए टू जेड मालूम होना चाहिए, लेकिन यदि कोई स्कीम राज्य सरकार लॉन्च करती है तो राज्य सरकार द्वारा लॉन्च की गई स्कीम के बारे में आप लोगों को केवल स्कीम का नाम मालूम होना चाहिए और उसके बारे में केवल बेसिक मालूम होना चाहिए। तो गुजरात के द्वारा लॉन्च की गई है सूर्य शक्ति किसान योजना और यह गुजरात सरकार ने बिजली की समस्या से निपटने के लिए यह योजना शुरू की है किसानों के लिए। गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? गुजरात के मुख्यमंत्री हैं विजय रूपाणी, गवर्नर है आचार्य देवव्रत और अभी रिसेंटली ही यहाँ के मुख्य न्यायाधीश नियुक्त हुए हैं जिनका नाम क्या है? जस्टिस विक्रम नाथ। तो इनका नाम भी आप जरूर याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने विश्व के सबसे लंबे समुद्र पुल यानी कि सी ब्रिज का उद्घाटन किया है? तो यह किया है चीन ने। यह विश्व का सबसे लंबा समुद्र पुल है। तो इसकी लंबाई कितनी है? लंबाई भी आप लोगों को मालूम होनी चाहिए। तो इसकी लंबाई है कुल 55 किलोमीटर यानी कि 55 किलोमीटर। तो विश्व का सबसे लंबा समुद्र पुल यह चीन में है और विश्व का सबसे लंबा ग्लास ब्रिज यह भी चीन में ही है। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने बॉन्ड आई लॉन्च किया है? तो अभी हाल ही में वर्ल्ड बैंक ने यानी कि विश्व बैंक ने दुनिया का पहला ब्लॉकचेन बॉन्ड लॉन्च किया है। और बात यहाँ पर वर्ल्ड बैंक की आई है तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1945 में। कई जगह 1944 भी लिखा हुआ है, लेकिन यदि हम अकॉर्डिंग टू विकिपीडिया देखें तो वर्ल्ड बैंक की स्थापना हुई थी 1945 में। इसका मुख्यालय स्थित है वॉशिंगटन डीसी में। इसके अध्यक्ष हैं डेविड मलपास और डेविड मलपास वर्ल्ड बैंक के तेरहवें क्रम के प्रेसिडेंट हैं और यह अमेरिका से हैं, क्योंकि वर्ल्ड बैंक के जो भी प्रेसिडेंट होते हैं वह हमेशा अमेरिका से ही होते हैं। वर्ल्ड बैंक की मेंबर कंट्रीज कितनी है? 189। और आप लोगों को एक करंट अफेयर का क्वेश्चन याद होना चाहिए। अभी हाल ही में एसबीआई की जो एमडी थी, क्या नाम है उनका? अंशुला कांत। अंशुला कांत को अभी हाल ही में वर्ल्ड बैंक का सीएफओ बनाया गया है, तो इनका नाम भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व के पहले थर्मल बैटरी प्लांट का उद्घाटन कहाँ किया गया है? यह विश्व का पहला थर्मल बैटरी प्लांट है, इसलिए इसका नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसका उद्घाटन किया गया है आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? हैदराबाद। अभी तो हैदराबाद है, लेकिन प्रस्तावित राजधानी है अमरावती। और इसी वर्ष यानी कि जनवरी 2019 में आंध्र प्रदेश में ही भारत का 25वां उच्च न्यायालय खोला गया था। आंध्र प्रदेश भाषाई आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य है। और इसी वर्ष यानी कि जनवरी 2019 या फरवरी के समय ही आंध्र प्रदेश में ही भारत का पहला अक्वा मेगा फूड पार्क भी खोला गया था, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलवायु आपातकाल लागू करने वाला विश्व का पहला देश कौन बन गया है? तो जलवायु आपातकाल यानी कि क्लाइमेट इमरजेंसी यह लागू करने वाला विश्व का पहला देश बना है ब्रिटेन। ब्रिटेन है पहला देश और दूसरा देश है आयरलैंड। लेकिन यदि आपसे पूछा जाए कि क्लाइमेट इमरजेंसी लॉन्च करने वाला पहला शहर कौन सा है, तो पहला शहर है मैक्सिको और पहला देश है ब्रिटेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडोनेशिया के लगातार दूसरी बार राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? तो इंडोनेशिया के लगातार दूसरी बार राष्ट्रपति चुने गए हैं जोको विडोडो। और बात यहाँ पर इंडोनेशिया की आई है तो इंडोनेशिया की कैपिटल क्या है? पहले इंडोनेशिया की कैपिटल थी जकार्ता, लेकिन अभी हाल ही में बदल दी गई है। अब इंडोनेशिया की कैपिटल हो गई है ईस्ट कालीमंतन।
और पहले कैपिटल क्या थी? जकार्ता। और जकार्ता में किसका हेडक्वार्टर है? जकार्ता में हेडक्वार्टर है आसियान का। आसियान यानी कि association of South East Asian nation, इसका हेडक्वार्टर स्थित है जकार्ता में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2019 में इंडिया की रैंकिंग क्या थी? तो अभी हाल ही में ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जारी किया गया जिसमें इंडिया की रैंकिंग थी 52 और पिछले वर्ष यानी कि 2018 में इंडिया की रैंकिंग थी 57। इंडिया ने पाँच स्थान सुधार किया है। मैं आप लोगों को हमेशा कहती हूँ, जहाँ कहीं भी इंडेक्स वाला क्वेश्चन आता है तो आप लोगों को पहली रैंकिंग याद होनी चाहिए और इंडिया की रैंकिंग याद होनी चाहिए। तो इस इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग है 52 और पहले स्थान पर कौन है? स्विट्जरलैंड। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जारी किसने किया? तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जारी किया गया था पीयूष गोयल जी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 1000 साल पुराने शिवालय तेजा सिंह मंदिर को हिंदुओं के लिए खोला गया है, यह पाकिस्तान में कहाँ पर स्थित है? तो यह हिंदुओं का मंदिर पाकिस्तान में स्थित है सियालकोट में। और इस मंदिर का नाम इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यह आज़ादी के बाद हिंदुओं के लिए फर्स्ट टाइम खोला गया है। और पाकिस्तान अभी चर्चे में रहा है क्योंकि जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने के बाद से पाकिस्तान ने भारत के साथ सभी तरह के ट्रेड खत्म करने का भी ऐलान किया था। और पाकिस्तान ने कुछ समय पहले ही शुगर केन जूस को यानी कि गन्ने के रस को अपना राष्ट्रीय पेय यानी कि नेशनल ड्रिंक घोषित किया था। यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? आरिफ अलवी। प्रधानमंत्री कौन है? इमरान खान। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व के सबसे बड़े स्टेडियम का निर्माण कहाँ किया गया है? यह विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम है, इसका निर्माण किया गया है भारत में। भारत में भी कहाँ? गुजरात में। और गुजरात के अहमदाबाद में ही विश्व के सबसे बड़े स्टेडियम का निर्माण किया गया है। और इस स्टेडियम का नाम सरदार पटेल गुजरात स्टेडियम के नाम पर रखा गया है। अच्छा, यह विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम है, तो इसके बारे में मैं आपको बता दूं, यह पूरा स्टेडियम 63 एकड़ की ज़मीन पर बना हुआ है और यह 700 करोड़ की लागत से कंप्लीट हुआ है। और यह कहाँ बना है? अहमदाबाद में। और अहमदाबाद को पूर्व का बोस्टन भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नील द्वीप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो दिसंबर 2018 में अंडमान निकोबार के तीन द्वीपों के नाम बदले गए थे। कौन कौन से द्वीपों के नाम? नील द्वीप, रॉस द्वीप और हैवलॉक द्वीप। तो नील द्वीप का नाम बदलकर किया गया था शहीद द्वीप, रॉस द्वीप का नाम बदलकर किया गया था नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप और हैवलॉक द्वीप का नाम बदलकर किया गया था स्वराज द्वीप। इसके पीछे की स्टोरी है, मैं आपको स्टोरी बता देती हूँ ताकि आप याद रखें। 1943 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंडमान निकोबार गए थे और अंडमान निकोबार जाने के बाद उन्होंने वहाँ पे भारतीय झंडा फहराया था, जिसके 75 वर्ष कब पूरे हुए हैं? 2018 में। और इसी 75 वर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष्य में केंद्र सरकार ने 75 रुपए का नया सिक्का भी जारी करने की घोषणा की थी। तो इस 75 रुपए के सिक्के की जो लॉन्चिंग है, यह लॉन्चिंग होने के पीछे की यही स्टोरी है। और ये तीन द्वीपों के नाम आप ज़रूर याद रखिएगा जो कि बदले गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश का पहला लोकायुक्त किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी हाल ही में आंध्र प्रदेश के पहले लोकायुक्त नियुक्त किए गए हैं जस्टिस पी लक्ष्मण रेड्डी। और अभी कुछ समय पहले ही मिजोरम ने भी अपना पहला लोकायुक्त नियुक्त किया था। मिजोरम के पहले लोकायुक्त का नाम है सी लाल सावता। आप सभी जानते हैं राज्य में होते हैं लोकायुक्त और केंद्र में होते हैं लोकपाल। और अभी इसी वर्ष भारत को अपना पहला लोकपाल मिल गया है और भारत के पहले लोकपाल का नाम है पिनाकी चंद्र घोष। और डी के जैन कौन है? तो डी के जैन बीसीसीआई के पहले लोकपाल हैं। ये चारों नाम इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनकी नियुक्ति इसी वर्ष हुई है, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रतिभा पाटिल जी को किस देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान यानी कि किस देश का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर दिया गया है? तो यह दिया गया है मैक्सिको का। और प्रतिभा पाटिल जी है कौन? तो यह भारत की पहली महिला राष्ट्रपति हैं। इनका नाम आप ज़रूर याद रखिएगा और इन्हें मैक्सिको का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया है। इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है, हाल ही में रानी अनानास को किस राज्य ने राजकीय फल घोषित किया है? तो अभी कुछ समय पहले ही भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने त्रिपुरा का जो फल है रानी अनानास, उसे त्रिपुरा का राजकीय फल घोषित किया है। त्रिपुरा का राजकीय फल है तो त्रिपुरा के बारे में जान लेते हैं। त्रिपुरा की कैपिटल क्या है? अगरतला। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? विप्लव कुमार देव। और राज्यपाल कौन है? तो त्रिपुरा के राज्यपाल है रमेश बैस। तो ये भी आप याद रखिएगा। तो दोस्तों यह थे करंट अफेयर सीरीज से related top twenty most important MCQ जिसे हमने डिटेल में डिस्कस किया। और Online Study Point की जो 1200 प्लस करंट अफेयर की मास्टर PDF है उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है और यह लिंक ओपन है। आप चाहें तो वह मास्टर PDF जिसमें एक साल का current affair as it is cover कराया गया है, जिस वे में हम आपको पढ़ाते हैं सेम उसी वे में करंट अफेयर को तैयार किया गया है। आप चाहे तो Download कर सकते हैं। तो आई होप ये वीडियो आप लोग पसंद आया है। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.